अब दर्द नहीं है आंखों में अपनी बातें कह देने का, अब दर्द नहीं है आंखों में अपनी बातें कह देने का, अश्वन तो बदनाम हुआ है पलकों के संग होने का। चलिए एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं। और ये जो आज का वीडियो है ज्योमेट्री का नेक्स्ट वीडियो है, जिसमें हम कुछ और क्वेश्चंस लेकर आए हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। जो आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, मतलब कंटिन्यू अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर 16 है। हमने लास्ट वीडियो में 15 क्वेश्चन कर रखे थे, तो ये सोलहवां क्वेश्चन है जिसको हम इस वीडियो में कर रहे हैं। देखिए क्या करा करा, two chords A B and C D of a circle are produced to intersect each other at P. दो कोड है, ठीक है, ए बी और सी डी। देखिएगा ध्यान से, जब ए बी बात करेगा ए और बी, तो ए बी को अगर प्रोड्यूस किया गया है तो ए से बी की तरफ हम बढ़ेंगे, ये कहेंगे पी है। और सी डी को प्रोड्यूस किया गया है सी और डी को। क्लियर? ए बी का वैल्यू दे रखा है इसने 7 और बोल रखा है कि बी पी का वैल्यू जो 4.2 है, पी डी का वैल्यू दे रखा है 2.8 और हमसे पूछ रहा है सी डी की वैल्यू कितनी है, मतलब इसकी वैल्यू हमसे पूछ रखा है। हमने बोल दिया एक्स। देखिए एक क्वेश्चन हमारे पास आया था जिसमें टेंजेंट और कोड का रिलेशन बोला था। क्या बोला था? एक टेंजेंट है और एक कोड है। तो हम क्या बताए थे आपको, पीटी और ये बोले थे ए और ये बोले थे बी। हमने बोला था पीटी स्क्वायर बराबर क्या होता है, पी ए गुना पीबी। अगर दो कोड होता है, मान लेते हैं पॉइंट पी क्यू है और ये आर है, तो हम इसी को बोलेंगे पीटी स्क्वायर बराबर P Q into P R, या फिर पी ए इंटू पी बराबर P Q into P R. चाहे वो कोड हो चाहे टेंजेंट हो, हम दो बार उसको दोनों पॉइंट जहां जहां पे वो काटा है दोनों का गुणनफल लेंगे, उस टेंजेंट से जितना लेंथ है उसका गुणनफल लेंगे। तो अब बताइए पी ए कितना हो जाएगा पूरा, सात चार ग्यारह पॉइंट टू, और पी बी कितना हो जाएगा फोर पॉइंट टू, ये पूरा कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे x plus two point eight, और ये कितना हो जाएगा तो कहेंगे टू पॉइंट एट। आपको यही निकालना है। निकालने कैसे निकालेंगे, देखिए 7 से काट दिया हमने, 6 मरतबे पॉइंट सेवन से काट दिया और ये 4 मरतबे काट दिया, 4 से काट दिया, चार दूना आठ, तीन चार आठ बत्तीस, twenty eight point two point eight हो गया आपका। और दोनों को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ छक चार, छः दूना बारह, चार सोलह, सिक्सटीन पॉइंट एट में से टू पॉइंट एट घटा देंगे आपका कितना आ जाएगा, 14। कितना आ जाएगा, 14। आपका यूनिट देखिए सेंटीमीटर दिया हुआ है तो कितना हो जाएगा, 14 सेंटीमीटर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 16 था। देखिए क्वेश्चन नंबर 17 क्या कह रहा है, एक सिलेंडर के बारे में बात किया है। क्वेश्चन नंबर जो 17 है इसमें एक सिलेंड्रिकल कुछ बात किया गया है।
आपको जैसा मैंने बताया था ज्योमेट्री और मेंसुरेशन दोनों के क्वेश्चन इसमें है, जहाँ तक मेंसुरेशन के भी क्वेश्चन आएंगे और जनरली ज्योमेट्री के क्वेश्चन ज़्यादा हैं। कह रहे cylindrical vessel of radius 30 centimetre and height 42 centimetre is full of water. एक सिलिंड्रिकल वेसल है, मतलब एक सिलिंड्रिकल कोई भी बर्तन है। क्या बोल रहा है कि इसका जो हाइट है ये दे रखा है 42, इसमें आपको जरूरत नहीं है हाइट डायग्राम बनाने के लिए, और रेडियस दे रखा है 30। बोल रहा है it contents are emptied into a rectangular tub of length 75 and 42। बोल रहा है इसमें जितनी भी पानी है एक रेक्टेंगुलर गार्डन में, रेक्टेंगुलर टब में डाल दिया गया है। देखिए ये क्या बना मुझे नहीं पता, लेकिन रेक्टेंगुलर कुछ बना है, ठीक है। तो देखिए क्या हो रहा है कि इसकी भी लंबाई चौड़ाई दे रखी है 75 और 44। आपसे पूछ रहा हाइट, मान लेते हैं हम इसको हाइट बोल रहे हैं तो, या फिर जो भी हाइट है, आपको क्या करना है, एक हाइट पता करना है जिसमें ये पूरा पानी इसमें आएगा। आप खुद बताइए जितना इस पानी का वॉल्यूम होगा उतना ही यहाँ पे पानी का वॉल्यूम होगा, पानी का वॉल्यूम तो आपका बराबर रहेगा। अगर ये पूरा भरा हुआ है मतलब जितना इस पूरे बर्तन का जो वॉल्यूम है, कितना बर्तन हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच, यही वॉल्यूम इसका हो जाएगा। और हम ये भी बोल रहे हैं कि ये भी पूरा भर जाना चाहिए। आपका दे रखा लंबाई चौड़ाई, तो उस तीनों का गुणनफल ही वॉल्यूम होगा। मतलब हमको ये क्या करना है, इन दोनों को बराबर करना है। अब आप देखिए बाईस बटे सात गुने तीस स्क्वायर गुने एच, पाई आर स्क्वायर एच हो गया इसका वॉल्यूम। और ये कितना होना चाहिए, 75 into forty four into H. अब आपको यही कैंसिल, कैंसिल कीजिए, जहां जहां कट रहा है। कैसे कटेगा, 7 से 6 मरतबे कट गया, 22 से 2 मरतबे कट गया। अच्छा इसको हम 900 लिख दे रहे हैं, तो ये 75 गुने 2 कितना होता है, 150, और ये 6 मरतबे ये कट गया, और 6 और 6 कुछ ज़्यादा कट गया क्या हमने, 22 से 2 75 6, नहीं ये 6 क्यों कटेगा, ये 6 रह जाएगा, ये आपस में 6 हमने काट दिया गलती से। तो आपका कितना गया एच की वैल्यू, 36 सेंटीमीटर। यूनिट देख लेते हैं कितना क्या दिया हुआ है। देखिए यूनिट में ध्यान नहीं दे रहा हूँ, यूनिट पे आप ध्यान दीजिएगा, सेंटीमीटर ही दिया हुआ है। अब देखिए हम बढ़ रहे हैं क्वेश्चन नंबर कितना है आपका, 18। देखिए आज थोड़ी गर्मी मुझे ज़्यादा लग रही है, या फिर कहिए मेरे तरफ गर्मी थोड़ी ज़्यादा है, हो सकता है आप लोग भी ये महसूस कर रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर 18 क्या करा, करा P R T is a tangent to a circle with centre O at the point R. एक सर्कल है, इस पे कोई एक पॉइंट है, यहाँ आर है, और बोल रहा है पी आर टी टेंजेंट का नाम है, मतलब इस तरह का नाम होगा। बोल रहा है कि अच्छा सेंटर भी दे रखा वो, और क्या बोल रहा है, diameter S Q of the circle is produced, diameter S Q of the circle is produced to meet the tangent at P.
इस तरह से डायमीटर को प्रोड्यूस किया गया है। डायमीटर का नाम उसने दे रखा है क्या, एस क्यू, और एस क्यू को प्रोड्यूस करेंगे तो एस से क्यू की तरफ प्रोड्यूस करेंगे, मतलब एस से क्यू की तरफ आएंगे और ये पी पे मिल गया है। If angle Q R P 21, Q R P, ये एंगल दे रखा है कितना है, 21 है, ये कितना दे रखा है, सॉरी 28 डिग्री। तो आपसे पूछ रहा है S P R, S P R, हमें ये एंगल निकालना है। आपको याद होगा पहले तो एक बात कि कोई भी ट्रायंगल, सॉरी कोई भी टेंजेंट, कोई भी टेंजेंट किसी कोड के साथ जितना एंगल बनाता है, इस कोड के साथ ये कितना टेंजेंट एंगल बना रहा है, तो कहेंगे आप twenty one twenty eight degree. तो जितना एंगल ये कोड टेंजेंट के साथ बनाना, बनाता है उतना ही एंगल ये कोड सर्कल पे कहीं भी बनाता है। हम अगर इसकी बात करें तो ये भी कितना हो जाएगा, 28 डिग्री। लेकिन दूसरे साइड लेंगे, ये इस तरफ भी बना सकता है। देखिए इसको, इसको देख लीजिए आप एक बार। मान लीजिए टेंजेंट है, ये कोड है, ये एंगल जो है वो थीटा है, तो ये कोड जो है, ये कोड जो आपको मैंने नाम दिया है ए बी, जो ए बी कोड है ये थीटा एंगल ही बनाएगा सर्कल पे, लेकिन हम इस तरफ बात करेंगे तो इस तरफ नहीं, अपोजिट साइड में। क्लियर? तो अब देखिए इस क्वेश्चन में इस हिसाब से हमें ये मिल गया कि कितना डिग्री है, 28 डिग्री है, और आपको पता है ये डायमीटर है, तो डायमीटर कहीं भी सर्कल पॉइंट पे कितना बनाएगा, तो 90 बनाएगा। अब खुद बताइए ये 90 है, ये 28 है, हमें निकालना है ये एंगल, तो ये टोटल एंगल कितना हो जाएगा, 90 और 28, 118, ये कितना है 28, कितना हो गया 146, 180 में से 146 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 34 डिग्री हो जाएगा। देखिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि आप बातें समझ रहे होंगे, जो भी मैं तरीका बता रहा हूँ क्वेश्चन को, जिस तरीके से मैं क्वेश्चन सोल्व करवा रहा हूँ, मैं फास्ट नहीं चल रहा हूँ, मैं सिंपल तरीके से चल रहा हूँ, आपके स्पीड से मैं चल रहा हूँ, तो उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे। देखिए क्वेश्चन और आया, chord A B and C D of a circle intersect at E, A B और C D, C D intersect at E. एक सेकंड, रिपीटेड क्वेश्चन तो नहीं है? हम कितने क्वेश्चन पे हैं? क्वेश्चन नंबर 19 पे हैं। नहीं, ए का वैल्यू दे रखा है उसने 12, ये पूरा दे रखा है उसने 12। बी का वैल्यू दे रखा है, देखिए सेम टाइप का क्वेश्चन है, कोशिश किया था मैं सेम टाइप का क्वेश्चन हटा देने के लिए, देखिए लेकिन ये नहीं हट पाया है। इस तरह का क्वेश्चन अभी जस्ट हमने किया था। सी की जो वैल्यू है इसने ये भी दे रखा है कि सी जो है 3 ऑफ डी ई है, डी अगर एक्स है तो ये कितना हो जाएगा टोटल थ्री एक्स। आपसे पूछ रहा है क्या सी ई की वैल्यू, आपसे पूछ रहा है सी थ्री एक्स की वैल्यू पूछ रहा है। आपको पता है कि 12 गुना बीस दशमलव दो पाँच जो होगा वो क्या होगा, थ्री एक्स गुना एक्स होगा कि नहीं होगा। हमें क्या निकालना है, हमें यही निकाल देना है थ्री एक्स की वैल्यू। तो आप एक्स की वैल्यू अगर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, हम देखिए थ्री से इसको काट दिए फोर मरतबे, क्लियर। एक्स स्क्वायर की वैल्यू फोर इंटू दिस आ गई। अब दोनों का अलग अलग रूट लीजिए, इसका रूट लेंगे तो कितना आ जाएगा एक्स की वैल्यू, चार का रूट दो और इसका रूट कितना हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव, तो कितना हो गया नौ, नौ हो गया। अब हमें निकालना था थ्री एक्स की वैल्यू, हमें निकालना था थ्री एक्स, तो थ्री एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, कितनी ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मजा आ रहा नहीं आ रहा है? देखिए नहीं भी मजा आ रहा तो कोई बड़ी बात नहीं है, हमें भी मजा नहीं आ रहा, जब आप ही को मजा नहीं आ रहा तो हमें कैसे मजा आएगा। आपको मजा आना चाहिए तब जाकर हमें भी कुछ मजा आएगा। हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देखिए क्या कह रहा है। एक ट्रायंगल दिया हुआ है जिसमें बी एंगल दिया हुआ है जो सेवेंटी टू का है, angle A, angle B, angle C. बोल रहा है एंगल बी जो है सेवेंटी टू डिग्री का है, एंगल सी जो है फोर्टी फोर डिग्री का है, और बोल रखा है B C is produce to D, B C को डी तक बढ़ा दिया गया है। चलिए कोई बात नहीं। The bisector of angle B and A C D meets at E, what is the measure of B E C. हमें ई एंगल निकालना है। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन इस टाइप का था हमारे इसी सेट में, शायद पिछले वीडियो में या इस वीडियो में, पिछले वीडियो में शायद होगा। देखिए क्वेश्चन में क्या है कि एक इंटरनल एंगल का बाइसेक्टर है, एक एक्सटर्नल एंगल का बाइसेक्टर है। इस तरह के सिचुएशन में जो एंगल बनता है, यहाँ पे जो एंगल बनता है वो इसका सीधा हाफ हो जाता है। अगर ये दोनों एक्सटर्नल होता, अगर दोनों एक्सटर्नल का बाइसेक्टर होता तो हमने क्या देखा था, क्या होता है 90 माइनस ए बाई टू। अगर दोनों इंटरनल एंगल का बाइसेक्टर होता तो यहाँ जो बनता वो क्या बनता, 90 प्लस ए बाई टू, और एक इंटरनल एक एक्सटर्नल तो सिर्फ ए बाई टू। तो अगर आप चाहें तो यहाँ बहत्तर है या चवालीस, आप ये एंगल निकाल के आधा कर दिया एंगल आ जाएगा, आप निकाल लीजिएगा आपको आ जाएगा। और जो नहीं निकाल पाएंगे उस मेथड से उनके लिए बता दे रहा हूँ। देखिए ये बहत्तर डिग्री है तो इसका आधा कितना हो जाएगा, ये छत्तीस डिग्री होगा, छत्तीस डिग्री। अब ये मुझे बताइए, ये छत्तीस डिग्री है, ये चवालीस डिग्री है, ये पूरा चवालीस है तो पूरा कितना हो जाएगा आपका एक सौ छत्तीस, और एक सौ छत्तीस का आधा कितना हो जाएगा, ये पचास, अड़सठ डिग्री हो जाएगा। और अड़सठ और छत्तीस और चवालीस सबको जोड़ लीजिए आप, तो ये तो आपका हो गया अस्सी, आठ छः एक सौ अड़तालीस, और एक सौ अड़तालीस में से एक सौ अस्सी से एक सौ अड़तालीस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, क्लियर? तो आपका ये कितना आ जाएगा, बत्तीस डिग्री। आप ऐसे भी निकालेंगे तो बहत्तर और चवालीस कितना हो जाता है, एक सौ सोलह, सॉरी चार दो छः सात चार ग्यारह, हाँ एक सौ सोलह, एक सौ सोलह तो कितना आ जाएगा, साठ चौंसठ हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, बत्तीस डिग्री। क्लियर? देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कर एक ट्रायंगल है एबीसी जिसमें एसी की वैल्यू दे रखा है, बीसी की वैल्यू दे रखा है। एक ट्रायंगल क्या है, ए बी सी, और इसमें एसी की वैल्यू दे रखा है एट पॉइंट फोर, बीसी की वैल्यू दे रखा है फोर्टीन। पी जो पॉइंट ऑन ए बी, पी एक ए बी पे पॉइंट है इस तरह से कि सी पी की वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट टू है, सी पी की वैल्यू इलेवन पॉइंट टू है, ए सी पी बराबर बी है, ए सी पी ये जो एंगल है ये किसके बराबर है, एंगल बी के बराबर। तो आपसे फाइंड आउट करना बोल रहा है angle side P B, P और बी, पी बी हमें ये निकालना है। देखिए इस तरह का क्वेश्चन हमने किया था एक। देखिए इसमें क्या करेंगे आप, फिर से वही कीजिए। इस ट्रायंगल में देखिए, बड़े वाले जो ट्रायंगल है, इस बड़े वाले ट्रायंगल को देखिए और इस छोटे वाले ट्रायंगल को देखिए, ए पी सी को, ये एंगल और ये एंगल दोनों कॉमन, सॉरी दोनों बराबर और ये एंगल कॉमन। इसका मतलब जो ये एंगल होगा ये क्या हो जाएगा, पूरा ये एंगल हो जाएगा, एंगल सी हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। इस हिसाब से दोनों ट्रायंगल क्या हो गया, सिमिलर हो गया। जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया तो आप Ratio लगाइए, हमें देखिए निकालना क्या और दिया हुआ क्या, हमें ध्यान देना है। अब देखिए एंगल बी जिसके सामने वो साइड दिया हुआ है, तो बड़े ट्रायंगल में एंगल बी किसके सामने क्या है, एट पॉइंट फोर। छोटे ट्रायंगल में एंगल बी के बराबर कौन सा एंगल है, ये इसके सामने क्या है, ये अगर वो हम लेते हैं तो नहीं, हमारा वो काम नहीं आएगा क्योंकि वो नहीं दिया हुआ, मतलब हम ये नहीं लेंगे। हम लेंगे क्या, ये एंगल हम नहीं लेंगे, ये एंगल लेंगे। इसमें देखिए जो एंगल ए है बड़े वाले ट्रायंगल में इसके सामने क्या दिया हुआ है, फोर्टीन, और छोटे वाले में इसके सामने क्या दिया है, इलेवन पॉइंट टू। और उसके बाद हमें ये एंगल लेंगे, बड़े वाले में जो ये एंगल है इसके सामने हमें क्या दिया हुआ है, लगता है तीनों लेना पड़ेगा हमें, चलिए तीनों ले लेते हैं। इसके, इसको हम बाई थोड़ी देर के लिए बोल रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक को। तो देखिए आप इस एंगल के सामने जिसको हमने अभी क्रॉस करा इसके सामने एट पॉइंट फोर है छोटे में, बड़े में, और छोटे में इसके सामने क्या है, बाई। और एक एंगल जो और बचा इसके सामने बड़े में क्या है, एक्स प्लस बाई, और जो एंगल इसका जो बचा इसके सामने क्या है, एट पॉइंट फोर। मतलब पहले इन दोनों को सोल्व करके हमें बाई निकालना है और फिर इन दोनों को सोल्व करके हमें एक्स निकालना है। आप जल्दी सोल्व कीजिए, ये कितना हो जाएगा पॉइंट सिक्स, तो बाई की वैल्यू कितनी हो गई सिक्स पॉइंट सेवन टू, देखिए तो गुना करके, ठीक है। अब बाई की वैल्यू आप इसको पुट कर दीजिए तो फोर्टीन बाई इलेवन पॉइंट टू बराबर x plus six seven two, मैं ये ले रहा हूँ और ये ले रहा हूँ बाई एट पॉइंट फोर। देखिए अब चौदह से काट देंगे, कटेगा आठ मरतबे कट जाएगा ये, और ये छः मरतबे, चार और ये तीन, दो और ये सात, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ये टू एक्स प्लस कितना हो गया तेरह, बहत्तर दूना चौवालीस। अब इसको माइनस कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, इक्कीस में, इक्कीस में से कितना, बीस में से तेरह माइनस कर दीजिए सात, seven point five six divided by two. बहुत पटांग आ गया, हमें एक्स निकालना था, कितना आ जाएगा एक्स, देखिए तो एक बार भगा दीजिए, दो तीन छः, दो सौ चौदह। देखिए तो ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन थर्ड ऑप्शन है। थोड़ा कैलकुलेशन इसमें इसने ज़्यादा कराया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, टाइम लगा हमें थोड़ा इसमें ज़्यादा। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इस क्वेश्चन में क्या कर रहा है, बोल रहा है दो सर्कल है, दोनों का रेडियस दे रखा है, बोल रहा है दो सर्कल है, दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है, एक का रेडियस पाँच है और दूसरे का रेडियस सात है, दोनों के बीच का जो सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस है वो दस है, the length of the common chord, दोनों के बीच की दूरी कितनी है दस। आपसे पूछ रहा है कॉमन कोड क्या होगा, ये लेंथ हमसे पूछ रहा है। आप खुद बताइए मुझे, अगर मैं यहाँ से इसके पैरेलल एक लाइन खींचता हूँ तो यहाँ से यहाँ तक मुझे पता है ये दिया हुआ है पाँच, ये पूरा था सात, तो यहाँ से यहाँ तो पाँच ही हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा दो। और ये एंगल टेंजेंट और रेडियस के बीच का एंगल क्या होता है नाइन्टी, तो ये नाइन्टी हो गया। हमें निकालना है एक्स और हमें ये दोनों के बीच का दूरी दिया हुआ है दस, तो कितना आ जाएगा ten square plus two square, नहीं ten square minus two square हो जाएगा ना, हाँ ten square minus two square का रूट, क्योंकि देखिए हाइपोटेन्यूज क्या है ये है, तो ten square minus two square का रूट The distance between two centres is the length of the common chord. और सॉरी मैंने गलत कर दिया, कॉमन कॉर्ड का लेंथ बोल रहा था, हमने कॉमन टेंजेंट निकाल दिया। देखिए ये करते हैं, थोड़ा मिस्टेक हो गया मेरे से, एक्चुअली गर्मी के कारण थोड़ा सा ध्यान इधर उधर भटक रहा है मेरा। देखिए हमें इसका लेंथ निकालना ये है और ये बी है। आपको पता है ये लेंथ कितना दिया हुआ है, पाँच, ये दूरी कितना दिया हुआ है, सात, यही दिया हुआ है, और ये पूरा दूरी दिया हुआ है दस, पूरा डिस्टेंस कितना दिया हुआ है दस। हमने बोल दिया इसकी ये जो वैल्यू है ये एक्स है, तो ये कितना हो जाएगा टेन माइनस एक्स। यहाँ तो कोई डाउट क्लियर। अब मुझे बताइए कि जो ये दूरी है, ये जो दूरी है ये ऊपर इसके लिए बताएंगे तो क्या हो जाएगा five square minus x square का रूट हो जाएगा। और ये जो दूरी है इस ट्रायंगल के अनुसार सेम दूरी क्या हो जाएगा seven square minus ten minus x का स्क्वायर का रूट होगा कि नहीं होगा? क्लियर? यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने क्या किया, मैंने इस छोटे वाले को एक्स मान लिया, हम इसको एक्स नहीं माना, हमने इसको एक्स नहीं माना, क्योंकि इसको अगर एक्स मान लेंगे तो हमें ये निकलेगा और ये निकलेगा, दोनों रूट में निकलेगा और दोनों को जोड़ के हम बराबर दस करेंगे वो टफ हो जाएगा। ऐसे क्या हुआ, हमें दोनों रूट में आया लेकिन दोनों को जोड़ना नहीं पड़ रहा, तो हम डायरेक्टली रूट को कैंसिल आउट कर सकते हैं और हम बोल सकते हैं five square minus x square की जो वैल्यू है ये seven square minus ten minus x square हो गया। अब इसको आपको ब्रेक नहीं करना है कहीं कुछ। आप देखिए कि एक्स वाले को एक साथ तरफ कर दीजिए, तो हम सात स्क्वायर के साथ इधर माइनस कर दे रहे हैं पाँच स्क्वायर, तो सात पाँच कितना हो जाएगा बारह, A square minus B square A plus B into A minus B, और सात माइनस कितना हो जाएगा दो। इसको हमने इधर लेके चला है तो दोनों को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा टेन माइनस टू एक्स, और इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या बचेगा टेन। तो यहां से आपको निकल कर आ गया क्या ट्वेंटी फोर, या फिर टू से भागा देंगे तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व बाई फाइव। ये किसका वैल्यू आएगा टेन माइनस टू एक्स का। हमें निकालना है एक्स, एक्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा ten minus twelve by five whole divided by two, पचास में से बारह जाएगा तो कितना हो जाएगा अड़तीस, मतलब अड़तीस बटे पाँच बटे दो मतलब उन्नीस, उन्नीस बटे पाँच। आप खुद बचाइए, बताइए यहाँ पे हमें निकालना है ये लेंथ, तो कितना हो जाएगा पाँच स्क्वायर माइनस ये एक्स स्क्वायर, एक्स तो हमें निकल कर आ गया उन्नीस स्क्वायर बटा पाँच स्क्वायर, मतलब इसका पूरे का रूट भी लेगा। अब कितना हो जाएगा पच्चीस पच्चीस, अब पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस माइनस थ्री एट्टी वन, सही है। थोड़ा सा कैलकुलेशन आप चेक कीजिएगा।
हमें लग रहा है ये भुला गया मैं उन्नीस का स्क्वायर, बीस का स्क्वायर माइनस चालीस उनचालीस, ठीक है, ये हो जाएगा। और नीचे में हो जाएगा पाँच, इसको कर लेंगे रूट तो हमारे पास आ जाएगा जो बच के आएगा वो फोर हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा और टू हो जाएगा, और ये डिवाइडेड बाई फाइव। तो ये जो हमारा है क्या है, कोड का हाफ पार्ट ही है, मतलब पूरा कोड की लंबाई अगर निकालने की बात करेंगे तो इसको हमें क्या करना होगा, डबल करना होगा। इसको डबल कीजिए आप तो क्या हो गया, दो गुना, इसको चार से हम डायरेक्टली भागा दें तो चार छक चौबीस, चार छक चौबीस, सिक्सटी सिक्स आ गया, और ये चार निकल के आ जाएगा बाहर हो जाएगा तो दो और दो दो चार। आपको समझ में आ गया क्या किया यहाँ पे मैंने, ये इसको मैंने लिख दिया फोर रूट सिक्सटी फोर गुना सिक्सटी सिक्स, रूट के अंदर है ये दो हो जाएगा, और मुझे निकालना था कोड, कोड को हमको इसके डबल करना होगा तो उसका दो और ये दो मिलकर चार हो गया, रूट में अंदर सिक्सटी सिक्स बचा, नीचे तो हमारे पास फाइव है ही। ये ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, अभी तक आपने देखा दो क्वेश्चन हमारे पास ऐसा है जो थोड़ा सा कैलकुलेशन करवाया है, बाकी सब क्वेश्चन नॉर्मल था। मैं पहले भी बोलता हूँ कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे जहाँ पे आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। हम क्वेश्चन नंबर कितने पहुंच गए, ट्वेंटी थ्री। देखिए क्वेश्चन कर रहा है D is the mid point of side B C of triangle A B C, point E lies on A C such that E C equal to one by three of A C, B and A C intersect at G, what is A G और जी डी। अच्छा सा क्वेश्चन है, कह रहा है कि ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसमें से डी जो है बी सी का मिड पॉइंट है, मतलब ये दोनों आपको इनडायरेक्टली बराबर दे रखा है। E lies on A C such that E C जो है, ई सी जो है एक बटा तीन है पूरे का, मतलब इस तीन भाग में इसको बांट रहा होगा, ऐसा कह सकते हैं, जिसका एक पार्ट ये है एक बटा तीन मतलब पूरा एक है तो पूरा तीन है, मतलब अगर ये एक है तो ये कितना हो जाएगा दो, अगर ये इसको हम एक यूनिट बोलेंगे तो कितना हो जाएगा दो यूनिट। बोल रहा है B and A D intersect at G, B E and A D intersect at G, तो हमें फाइंड आउट करना है ए जी और जी डी क्या होगा। देखिए इस तरह के क्वेश्चन में जहां पे आपको साइड्स का कुछ Ratio दिया हुआ रहे डायरेक्टली इनडायरेक्टली, वहां पे हम उसका यूज करेंगे। मेरा कहने का मतलब क्या है कि यूज कैसे करेंगे, यूज तो करना ही है, यूज कैसे करेंगे ये आपको पकड़ना है कि आपको दिया हुआ है कि बी डी और डी सी बराबर है, तो सबसे पहले आप देखिए कि ये दो चीज जो बराबर है वो किस दो ट्रायंगल में आ रही है। तो आप देखेंगे एक इस ट्रायंगल का एक इस ट्रायंगल का रिलेशन बनाना मुश्किल हो रहा है। अगर हम इसी ट्रायंगल की बात करें, एक ये वाला ट्रायंगल एक ये छोटा वाला ट्रायंगल, तो हमें क्या हो जाएगा, हमें एक ड्रा करना होगा अपने मन से क्या चीज़, ये जो साइड है इसके पैरेलल हमें एक लाइन ड्रा करना होगा। इसके लिए हमको इसको एक्सटेंड करेंगे इसको हमने खींचा सीधा बराबर और इसके पैरेलल एक लाइन ड्रा कर लिया, इसके पैरेलल एक लाइन ड्रा कर लिया। अब मुझे आप बताइए कि ये जो अगर ये और ये पैरेलल है तो ये छोटा वाला ट्रायंगल और ये बड़ा वाला ट्रायंगल दोनों सिमिलर हो जाएगा। इसका मतलब छोटे वाले ट्रायंगल का एक यूनिट बड़े वाले ट्रायंगल के दो यूनिट के बराबर हो गया। इसका जो एक यूनिट है ये इसके, इसके, इसके दो यूनिट के बराबर है, है कि नहीं है। अब देखिए एक चीज़ और देखिएगा, अभी उसको हम लिख नहीं रहे हैं क्योंकि आगे आपको ये करना है। इसका एक जो है इसके दो के बराबर है, मतलब कहेंगे कि अगर इसका एक यूनिट है, देखिएगा ध्यान से, इसका जो एक यूनिट है पूरे का दो यूनिट है, बड़े का बेस कितना है ये एक यूनिट, इसका मतलब छोटे का बेस कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव यूनिट। अगर इसका हमने एक ऑलरेडी ले रखा है कि इसका एक है इसका दो है, तो अगर इसका एक है तो इसका छोटे का बेस कितना हो जाएगा उसका आधा, या फिर आधे का जो छोटे का बेस है उसका डबल हो जाएगा बड़े का। यहाँ तक क्लियर। अब देखिए ये जो एंगल है ये एंगल के साथ बराबर है, ये एंगल ये एंगल के साथ बराबर है। ये जो दो चीजें हैं, ये जो दोनों पैरेलल साइड है, हमने क्या किया था इसके पैरेलल लाइन ड्रा किया था ना, तो ये जो दोनों पैरेलल साइड है इसको एक ट्रांसवर्सल ये काट रहा है, मतलब ये जो एंगल है और जो ये एंगल है अल्टरनेट एंगल के कारण बराबर हो गया। इसका मतलब ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल भी सिमिलर हो गया। और खुद बताइए ये ट्रायंगल अगर सिमिलर हो गया तो इसके सामने का साइड इसके सामने का साइड का Ratio क्या होगा, सेम होगा। और यहाँ Ratio दिया हुआ इसका वन है तो इसका टू है, हमें क्वेश्चन में दे रखा है इसका वन है तो इसका टू है, मतलब इसका बताइए कि जिसका ये छोटा वाला अगर वन है, इसको भी रहने दीजिए अभी, इसका छोटा वाला वन है तो इसका टू है, इसका मतलब जो इसका वन होगा या फिर इसको हम एक्स कर दे रहे हैं तो इसका तो टू एक्स हो जाएगा, ऐसा समझ लीजिए। इसका एक्स है इसका टू एक्स बेस था, इसका जो वन है इसका टू है, मतलब इसका जो भी वन होगा इसका क्या होगा टू होगा, इसका क्या होगा ये डबल होगा। तो आप मुझे बताइए कि इसके सामने साइड कौन सा है, तो आप कहेंगे टू एक्स, तो इसके एंगल के सामने ये क्या हो जाएगा इसका डबल हो जाएगा फोर एक्स। आपसे पूछा था इसका Ratio ए जी और जी डी का Ratio कितना हो गया फोर और वन। आप इसको फिर से समझ लीजिएगा, मैंने समझा अपनी तरफ से कोशिश किया समझाने के लिए कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी नहीं समझ में आया तो आप मुझे बताइएगा, मैं और भी अच्छे तरीके से और भी डिटेल में इसको समझाऊंगा। तब तक हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस पे, थोड़ा स्लो हो गए हैं हम लोग। करा the two chords A B and C D of a circle with centre O intersect each other at P. बोल रहा है ए बी और सी डी मैंने बोल दिया इसको ए बी और इसको बोल दिया सी डी। बोल रहे हैं दोनों एक सेंटर कहीं पे है, वो बोल रहा है पी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। एपीसी, एंगल एपीसी का वैल्यू दिया हुआ इसने 95 डिग्री, एंगल एओडी का वैल्यू दिया हुआ उसने 110 डिग्री, एओडी इसका वैल्यू इसने दे रखा है 110 डिग्री, और हमसे पूछ रहा है बीओसी। अब देखिए कौन सा एंगल है, बीओसी, मतलब बीओसी हमें ये एंगल फाइंड आउट करना है, हमें ये एंगल फाइंड आउट करना है। अब खुद देखिए एक बार अगर ध्यान से देखेंगे तो कि बीसी एक कोड हो जाएगा, अगर बीसी को हम ज्वाइन करेंगे तो कोड हो जाएगा, तो बीसी द्वारा सेंटर पे जितना एंगल बना ये एंगल पता करना है। और अगर बीसी को हम यहाँ पे लेकर जाने की कोशिश करें तो हमारे पास देखिए एक कनेक्शन है, अगर ये हम ड्रा कर दे रहे हैं तो हमारा ये सेंटर यहाँ एंगल मिल गया, और यही हमारा एसी कोड के लिए देखिएगा ये जो स-, इसको हमने ज्वाइन कर दिया है, तो देखिए एसी कोड की अगर एडी कोड की बात करेंगे तो देखिए सेंटर पे कितना एंगल बना रहा है 110, तो ये जो कोड है इस यहाँ पे कितना एंगल बनाएगा टोटल, यहाँ पे कितना बनाएगा तो 55 डिग्री, इसका आधा बनाएगा। अब खुद देखिए ये 55 डिग्री है, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक 55 डिग्री है पूरा। और आपको पता है कि ये जो कोड है, हम इसको हटा दे रहे हैं, थोड़ा सा हमें ही कन्फ्यूजन हो रहा है इसे, और इसको भी हटा दे रहे हैं क्योंकि हमें निकालना है, हम इसका निकाल दे रहे हैं वो। तो देखिए ये एंगल क्या हो गया आपका, ये एंगल हमें पता करना है, ये एंगल 95 हो गया। आप खुद बताइए ये एंगल अगर 95 है, आप देख लीजिए ध्यान से, इस ट्रायंगल में, ये जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल में अगर ये एंगल 95 है, ये एंगल अगर 55 है, तो टोटल कितना हो गया, तो आप कहेंगे 150। इसका मतलब ये एंगल कितना हो गया 30 डिग्री पूरे ट्रायंगल का। और अगर वो एंगल 30 डिग्री है तो सेंटर पे कितना बन जाएगा, तो कहेंगे इसका डबल, तो सेंटर पे कितना बन जाएगा इसका डबल। यही एंगल हमसे पूछ रहा था बी ओ सी। क्लियर। देखिए क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है एबीसी एक ट्रायंगल है जिसमें एंगल सी जो है 90 डिग्री है, एसी का वैल्यू दे रखा है उसने 5, बीसी का वैल्यू दे रखा है 12। The bisector of angle A meets, bisector of angle A meets BC at D, इसको कहीं डी पॉइंट पे मिलता है। What is the length of A D, What is the length of AD? आपसे पूछ रहा है एडी का लेंथ क्या होगा, बनेगा क्वेश्चन ये। क्वेश्चन क्या कर रहा है, एंगल सी जो है नब्बे डिग्री का है, एसी का वैल्यू दे रखा है उसने पाँच, बीसी का वैल्यू दे रखा है उसने बारह, और आपसे पूछ रहा है कि bisector of angle A meets BC at D, what is the length of AD. आप खुद देखिए ये पाँच है ये बारह है, तो आप कहेंगे सर ये कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है। अब आप देखिए कि जो एंगल ये है, जो एंगल ये है वही एंगल ये भी है, है कि नहीं। तो अगर हम बात करेंगे इसमें से कोई एक साइड निकालने की, अगर आप इसकी और इसकी साइड निकालने की बात करेंगे तो आप वो भी निकाल सकते हैं। हमें निकालना है एडी। एडी निकालने के लिए और क्या कर सकते हैं हम लोग, दोनों ट्रायंगल को सिमिलर प्रूफ कर दें, हो जाएगा प्रूफ? नहीं। चलिए एक, एक चीज़ करते हैं। देखिए ये साइड आप निकाल लेंगे बीसी, इसी का यूज कर लेते हैं। देखिए ये एंगल बाइसेक्टर बोला, एंगल बाइसेक्टर का एक प्रॉपर्टी होता है। एंगल बाइसेक्टर क्या करता है, सामने वाले साइड को, सामने वाले साइड को अपने जो एडजेसेंट साइड होता है, जो बगल वाला जो दोनों साइड होता है, इसी के Ratio में बांटता है। मतलब अगर इसकी बात करें, ये देखिए टोटल पाँच और तीन तेरह के Ratio में बांटेगा, मतलब इस बारह को आपको पाँच और तेरह के Ratio में बांटना है। तो मतलब पाँच और तेरह कितना हो गया, अठारह, तो अठारह यूनिट की वैल्यू दे रखी है बारह, तो एक यूनिट की वैल्यू आप कहेंगे बारह बटे अठारह मतलब दो बटा तीन, तो पाँच यूनिट की वैल्यू कितना हो जाएगी दस बटा तीन, मतलब ये हो गया आपका दस बटा तीन, और बारह यूनिट की वैल्यू, तेरह यूनिट की वैल्यू कितना हो जाएगी छब्बीस बटा तीन। तो हमें ये भी निकल गया, हमें ये भी निकल गया। अब आप इसमें लगा दीजिए जो लगाना है। हम क्या लगा दे रहे हैं, देखिए यहाँ से जो लगाएंगे हमने, हम यहाँ से निकाल ले रहे हैं टेन, तो टेन कितना हो जाएगा, इसको हम थीटा बोल दे रहे हैं, तो टेन थीटा कितना हो जाएगा, नहीं टेन थीटा से फायदा नहीं है, जब इतना निकल गया तो हम डायरेक्टली ये निकाल लेते हैं, छोड़िए पाइथागोरस थ्योरम लगा के एडी निकालना है, तो टेन बाई थ्री का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर कितना आ जाएगा, सौ बटा नौ प्लस पच्चीस, तीन सौ पच्चीस बटा नौ, यही हो जाएगा ना, क्लियर। अब आप इसको पाँच से काटेंगे तो पैंसठ, तेरह पचे पैंसठ, फाइव आ जाएगा बाहर, तेरह बच जाएगा अंदर और तीन हो जाएगा बाहर। आपका जो एडी का जो लेंथ आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, five root thirteen by three. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव था। यहाँ तक आपको क्लियर है।
चलिए देखिए हम यहाँ पे वीडियो को रोक रहे हैं, बहुत बड़ा वीडियो चला जाएगा फिर नहीं तो। आप देख रहे हैं कि इधर के कुछ क्वेश्चन जो हमारे पास आ रहे हैं थोड़े से कैलकुलेटिव हैं, कैलकुलेशन आपसे करवा रहे हैं। जैसे इस क्वेश्चन में भी आप देखेंगे तो थोड़ा सा कैलकुलेशन उसने करवाया है इसको निकालने के लिए, इसका Ratio निकालने के लिए। उसके बाद तो आप पाइथागोरस थ्योरम लगा लिया। तो चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिल रहे हैं और एक नई उम्मीद के साथ मिलेंगे, एक नए जोश के साथ मिलेंगे। तब तक आप वीडियो को देखिए, क्वेश्चन बनाइए और हमें बताइए कैसा लग रहा है। Thank you.